नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं Grow My India. दोस्तों, अगर आप देशी मुर्गी का पालन करना चाहते हैं तो आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है आपके लिए और आपको मिलवाएंगे एक युवा मुर्गी पालक से जो जिनका फार्म है पटना शहर से आठ किलोमीटर पर दूरी पर स्थित परसा रेलवे स्टेशन के बगल में छतना गांव में। और दो तीन प्रजाति पर ये काम करते हैं, जो कि जैसे मैं असील पर काम करते हैं, कड़कनाथ मुर्गी पर काम करते हैं और भी जो प्रजाति है गिनी फाउल पर भी काम करते हैं। तो बहुत सारी बातें इस विषय पर मैं इनसे पूछूंगा। तो सबसे पहले आपका परिचय करवा देता हूं। तो स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आप अपना पूरा पूरा परिचय हमारे दर्शकों को दे दीजिए।
जी मेरा नाम आनंद कुमार हुआ, मैं यहाँ पटना का ही रहने वाला हूँ और मैं इस क्षेत्र में थोड़ा सा अनुभव रखता हूँ अभी, क्योंकि मुझे इसमें हमेशा से ही रुचि रहा है कि हमेशा ही मेरा अपना मुर्गा फार्म हो, मछली फार्म हो, इस तरह से तो मैं इसमें हमेशा रुचि रखा हूँ।
आपने बॉयलर को छोड़कर देसी मुर्गी पर काम करना क्यों शुरू किया?
देखिए, देसी मुर्गी मुझे ज़्यादा बेनिफिशियल भी लगा, क्योंकि आखिर में लोगों को कितना बेनिफिट हो रहा है इस चीज़ पे काम करने से, वही मैटर करता है। तो इस चीज़ पे मैंने देखा कि मुझे देसी मुर्गी पर ज़्यादा अच्छा रेट मिल रहा है बॉयलर के मुकाबले, तो मैंने देसी मुर्गी पे काम करना शुरू किया।
ये सही बात है, बहुत सारे लोग बॉयलर खाना भी पसंद नहीं कर रहे हैं और उन लोग भी अब सोच सोच रहे हैं कि नहीं चलिए कम खाएं, थोड़ा महंगा हो लेकिन देसी मुर्गी ही खाएं, वो बेहतर होगा स्वास्थ्य के लिए भी।
जी बिल्कुल, देखिए देसी मुर्गी में मेंटेनेंस कम होता है और बीमारियां भी कम होती हैं बॉयलर के मुकाबले, जिसके कारण कि इसमें ग्रोथ भी अच्छा हमने देखा है और साथ में इसको कभी भी आप रख लीजिए, बहुत लो मेंटेनेंस के साथ ये रह लेती है।
आप तो यहाँ पर जो कर रहे हैं सर, कितने प्रजाति के मुर्गियों के साथ ये पालन कर रहे हैं आप?
जी मेरे पास अभी चार पांच प्रजाति की मुर्गियां हैं।
कौन सी सर?
जिसमें एक तो देसी हो गई हमारे यहाँ, दूसरा मैं कड़कनाथ पे कर रहा हूँ, तीसरा असील है, चौथा वंसरी है और पाँचवा है मैंने गिनी फॉल का भी स्टार्ट करा है।
असील पे अगर बात की तो फैंसी में आता है उसका नाम, लड़ाकू भी होता है। तो आप असील का तैयार करते हैं या बाहर से ही मंगवाए हैं, या जो भी प्रजातियां हैं यहीं पर तैयार किए हैं या बाहर से मंगवाए हैं?
देखिए, स्टार्टिंग प्रोडक्ट तो हमको बाहर से ही मंगाना पड़ा था, तो बाहर से मंगाकर मैंने अपने यहाँ होम प्रोडक्शन स्टार्ट किया है। तो देसी का मेरे पास होम प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका है, जिसके कारण कि बहुत सारी मेरे पास इसका प्रोडक्शन आना भी शुरू हो गया। इसके कारण मैं उस अंडे से मैं चिक्स भी निकाल ले रहा हूँ। और असील जो है उस पर मैं अभी काम कर रहा हूँ, जिसको कि अभी मैंने पेरेंटल स्टॉक बनाने के लिए अभी अपने पास स्टॉक जमा कर रखा है, उसका वो अभी तैयार हो रहा है, उस पर भी मैंने इसको पेरेंटल स्टॉक बनाना है। उसके बाद उससे भी अंडा उत्पादन करके उसके अंडे को भी मार्केट में लॉन्च करेंगे।
यानी कि आप जो देशी मुर्गी का पालन कर रहे हैं अंडे उत्पादन के लिए कर रहे हैं?
अंडा उत्पादन, उस अंडे से हम इसके चूजा निकालते हैं, चूजा निकाल करके उस चूजे को पाल करके हम मार्केट में सेल करना, यही मेरा प्रोसेस है।
यही आपका प्रोसेस है।
जी।
तो इतने सारी प्रजाति की आपने मुर्गी पाल रखी है, तो इसमें बीमारियां भी आती होंगी, तो रख रखाव क्या एक दूसरे से अलग है या एक ही तरह से रख रखाव रखना होता है उन सब लोगों को?
देसी मुर्गी को मैंने अलग रखा है बाकी अपनी कड़कनाथ, असील और वंसरी से, क्योंकि मैंने ये एक्सपेरिमेंट करके देखा है कि देसी मुर्गी जो है उसके साथ रह नहीं पाती, क्योंकि देसी मुर्गियों का थोड़ा ग्रोथ कम होता है बाकी मुर्गियों के जो हमारे पास अवेलेबल है उसके मुकाबले में। मैंने देखा कि जहाँ दो महीने मेरी देसी मुर्गी जहाँ तक 200 से 250 का वेट ग्रो कर पा रही है, वहाँ पे मेरा कड़कनाथ 400 ग्राम का चला जा रहा है। तो इसलिए मैंने उसको अलग करके किया है। तो उसमें हम मेरा बेनिफिट ज़्यादा अच्छा हमको समझ में आ रहा है, क्योंकि इससे ग्रोथ भी मुझे पता चलता है मैं अपने प्रोडक्ट का, और साथ साथ उसकी देखरेख भी हो जाती है।
अगर बात अंडे की की जाए तो देसी मुर्गी कितने अंडे दे देती है एक साल में, कड़कनाथ कितने अंडे देती है, असील कितने अंडे दे सकती है और बंसरी कितने अंडे दे सकती है?
देखिए, देसी मुर्गी आपको अंडा कैपेसिटी में 180 से 200 अंडा आपको साल भर में दे देगी वो। उस 180 से 200 अंडे में आप उसका चिक्स निकालिए अगर, तो 150 से 160 अंडा आपके पास का चिक्स निकलेगा, आपके पास प्रोडक्शन है उसका। कड़कनाथ में भी बहुत अच्छा आपको हैचेबिलिटी आती है, उसमें भी 80 टू 95 90 परसेंट तक हैचेबिलिटी है मेरी।
कितने अंडे दे सकती है?
कड़कनाथ भी आपको 200 अंडा तक दे देती है आपको साल भर में।
और बंसरी?
वंसरी का है कि वो आपको 175 से 180 अंडे तक देती है वो साल भर में।
और असील?
असील का थोड़ा कम है अंडा, और अंडा कम है और उसके साथ उसकी हैचेबिलिटी भी थोड़ी कम आती है। असील जो है आपको 130 से 150 अंडा देगी साल भर में, लेकिन इसके अंडे की हैचेबिलिटी आपकी 60 परसेंट होती है।
यानी कि सौ में से साठ परसेंट ही आपको चूजे निकलेंगे।
साठ परसेंट ही आपकी, जी बिल्कुल, सौ में से साठ में ही चूजे निकलते हैं इसमें, ऐसा देखा गया है इस चीज़ों में।
तो तो अगर जो भी आपने मुर्गियाँ यहाँ पर रखी हैं, सबसे महंगा अगर बात की जाए तो असील है।
जी, सबसे महंगा असील है, क्योंकि इसकी हैचेबिलिटी भी कम आती है और साथ में ये बहुत रेयर है। हमारे यहाँ उतना ये चल नहीं रहा है अभी। इसको लड़ाकू मुर्गा भी कहते हैं, हमारे साउथ इंडिया में लोग इन्हें लड़वाते हैं मुर्गा मुर्गा। तो उसी तरह का हमने जब वहाँ पे देखा मैंने एक तरह, तो मुझे ही बहुत इंटरेस्ट लगा इस चीज़ को करने के लिए, तो मैंने यहाँ पे उसको अपना सेटअप तैयार कर रहा हूँ उसी चीज़ पे।
आनंद जी, अगर कोई युवा देसी मुर्गी का पालन करना चाहे तो आप तो अनुभवी इतने सारे प्रजाति पर काम कर रहे हैं, तो इत, इतना तो होगा आपके पास जानकारी कि कितने मुर्गी से वो लोग स्टार्ट कर सकते हैं मिनिमम, क्योंकि अगर काम शुरू करें तो हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा से काम करना अच्छा नहीं होता है, मिनिमम से ही काम करना स्टार्ट बढ़िया होता है, क्योंकि उनको सीखना भी तो है।
जी बिल्कुल।
अगर शुरू में बहुत सारे से कर लेंगे तो सीखने का मौका नहीं मिलेगा और लॉस होगा, लॉस होगा तो दोबारा उसमें हिम्मत नहीं करेंगे कि दोबारा उस बिजनेस में वो हाथ डाले। तो मिनिमम कितने मुर्गियों से, मुर्गे से स्टार्ट कर सकते हैं, क्या यूनिट होनी चाहिए फर्टाइल अंडा अगर उनको चाहिए तो?
देखिए, अब हमारे यहाँ लोग बॉयलर खाना कम पसंद कर रहे हैं, लोग देसी पे ज़्यादा ध्यान लगा रहे हैं। कहीं भी अब शादी फंक्शन भी में भी लोग जाते हैं तो लोग कहते हैं कि चिकन का अगर आइटम है तो चिकन में कौन सा चिकन है, कहीं बॉयलर तो नहीं है। लोग आजकल ये चीज़ पूछ ले रहे हैं लोगों से। तो उस जगह पे कि देसी मुर्गी का डिमांड आजकल थोड़ा ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और अच्छा ही है हमारे लिए तो। और जो भी इस काम में जुड़े हैं देसी मुर्गी के साथ, उनके लिए भी अच्छा है काफ़ी कि वो देसी मुर्गी का प्रोडक्शन करें और साथ साथ इसका मार्केटिंग भी बढ़िया हो रहा है, तो इसमें आपको बेनिफिशियल भी अच्छा ही है।
तो एक मैसेज दे दीजिए आनंद जी, आप भी युवा हैं, हमारे बहुत सारे युवा मित्र इस वीडियो को देख रहे हैं और काफ़ी गौर से आपकी वीडियो को देखे हैं, तो एक मैसेज तो बनता है उनके लिए कि अगर क्या इस बिजनेस में कितना ग्रोथ कर सकते हैं, क्या कैसे वो सफलता हासिल कर सकते हैं और और वाकई ये बढ़िया व्यवसाय है।
देखिए, जितने भी युवा इस व्यवसाय में जुड़ना चाह रहे हैं उनके लिए तो मेरा सीधा सीधा यही मैसेज है कि देखिए, आप बहुत ज़्यादा से स्टार्ट करने की आवश्यकता नहीं है आपको। स्टार्टिंग में कम से ही स्टार्ट कीजिए, थोड़ा सा एक्सपीरियंस गेनर हो जाइए। प्रोडक्शन जब आप करने लगिएगा तो होम प्रोडक्शन से ही आपके पास प्रोडक्ट इतना सारा आ जाएगा कि आप उसको संभाल नहीं पाइएगा। तो उस चीज़ पे फोकस करें, ना कि हम बहुत सारा पहले ही ले लें, कोई बीमारी आए तो हमको सारा उसमें हटाना पड़ जाए, इसमें नुकसान होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो लो रिस्क साथ स्टार्ट करते हैं हम लोग, और साथ साथ जब इसको आपका प्रोडक्शन बढ़ा तब तक आपके पास एक्सपीरियंस हो जाएगा उस चीज़ को हैंडल करने का, तो उसको आप अच्छे से बेहतर तरीके से हैंडल कर लीजिएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आनंद जी। तो दोस्तों, आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप भी देसी मुर्गी का पालन करना चाहते हैं, टॉप क्वालिटी के चूजे अगर आपको चाहिए तो सर के पास है, लेकिन बहुत ज़्यादा स्टॉक नहीं रखते हैं, अभी तो स्टार्ट ही हुआ है, लेकिन कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा और बेहतर क्वालिटी का मिल जाएगा। अगर आपको असील लेना है तो असील के लिए भी यहाँ पर आपको चूजे मिल जाएंगे। बंसरी का अगर करना चाहते हैं तो बंसरी का भी चूजे यहाँ पर उपलब्ध है। साथ ही आपका कड़कनाथ या देसी का भी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर चूजे उपलब्ध है। तो तो इनका नंबर मैं स्क्रीन पर भी डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर और एड्रेस भी रहेगा, आप यहाँ से संपर्क कर सकते हैं। तो आज की जानकारी आज की वीडियो में यहीं तक, आगे अपडेट जारी रहेगा। और एक और बात दोस्त कि जो सवाल का जिस सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में नहीं मिला है, कमेंट बॉक्स में डालिए, उसका जवाब आपको ज़रूर दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद।